यह खबर है पैसट वर्षिय बुजुर्ग सजन अगरवाल की प्रेणा दायक प्रयासों के बारे में जिनोंने उडीसा की कटक शहर में एक निशुग दंचिकिस्सा क्लीनिक्स थापित किया है इस क्लीनिक का उदेश है गरीब और जरूरतमंद लोगों को दंचिकिस्सा की सुवीदा मुहिया कराना जो आम तोर पर महगे इलाज की कारण नहीं करवा पाते इस क्लीनिक का उदेश है आदिवासे लोगों को दातों की समस्याओं से मुक्ति दिलाना है सज्जन अगरवाल ने 2023 में यह डेंटल क्लीनिक स्थापित किया और अब तक 500 से अधिक मरीजों को मुफ्त इलाज दिया है इस क्लीनिक का संशालन केवल 50 रुपे की नॉमिनल शुल्क पर होता है और बाकी सारी सेवाए निशुल्क होती है यह प्रयास न केवल मरीजों को स्वास्तला पहुचा रहा है बलकि समाज में एक सकरात्मक संदेश भी फैला रहा है कि कैसे एक व्यक्ति की कड़ी महनत और इच्छा शक्ती से समाज में बदलाव लाया जा सकता है इस तरह की पहल देश और समाज के लिए प्रेड़ना है जिससे अन्य लोग भी आगे बढ़ कर समाज के लिए कुछ अच्छा करने के लिए प्रेरित होंगे हालाकी या क्लीनिक सब्ता में अभी केवल दो दिन ही खुलता है लेकिन इसका उदेश भविश में हफ्ते में छे दिन चलना है समाज साखी तो देखु जाए और ना रोक देखु जाए दास्तों के लिए पाड़ी बात सतेजी जैसे में अपने जिकर किया कि आपका खर्चा होना था एक लाग रुपया बाहर में यहां पर बहुत कम पैसा हो गया आपको फिर एकोनोमिक फाइनस में भी इतना जूजना नहीं पड़ा सही बात है एक्षुल में हम जदी प्राइवेट में जाते तो हो सकता आज मैं सोचता हों कि साइद में प्राइवेट में जाता ही नहीं पिर यहां पर जब आया तो यहां पर इतने कम पैसे में जब खर्चा हुआ यहां पर की 75% मेरे को रिडूस हो करके जब पूरा टोटल खर्चा हुआ, तो मेरे को अच्छा हो लगा कि चलो मैंने अपना हिलाज यहां पर करवा लिया, तो यहां पर मेरे को यहन वो होता है जो आदमी Kaid के बारे में भी कहीं पर प्राइवेट में जा नहीं सकता है, तो उसके लिए संस्था है करीमन हुआँ अपना हिलाज और अ कि इतना कोश्टली है तो वह कहीं पर जाते भी नहीं है और जब एक्चुल में ऐसा एक संस्ता मानूम पड़ता है कि जहां पर पचास उल्पे रजिस्ट्रेशन में और कम में आ जाता है तो उसको यह लगता है कि दान्त का और क्या रिलाज हो सकता है तो वहां पर आकर रिके कर दो वहां पर जाता है सकता है